दोस्तों SBI mutual funds के अंदर अलग अलग स्कीम होती हैं, लेकिन आज हम SBI का एक ऐसा plan लेकर आए हैं जिसके अंदर अगर आप सेविंग करके सिर्फ बारह सौ रुपये महीना निवेश करते हैं तो इससे आप एक करोड़ रुपए का फण्ड बना सकते हैं, या फिर अगर आप लमसम एक बार बैंक एफडी की तरह SBI की इस स्कीम के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो इससे आप बयालीस लाख रुपए का फण्ड बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों SBI के अंदर अगर आप निवेश करते हैं बैंक एफडी में छः से लेकर सात फीसदी तक ब्याज दर मिल जाती है। या फिर दोस्तों अगर आप किसी और निवेश ऑप्शन में निवेश करते हैं जैसे एलआईसी के अंदर या फिर पोस्ट ऑफिस के अंदर, तो वहाँ पर भी आपको ब्याज दर साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा नहीं मिलती है। लेकिन अगर आप सेविंग करके या फिर थोड़े पैसे लमसम निवेश करके अपने लिए एक बड़ा फण्ड बनाना चाहते हैं और अपने किसी गोल को पूरा करना चाहते हैं तो आपको हमेशा एक ऐसे निवेश ऑप्शन के बारे में सोचना चाहिए जहां पर आप कम पैसे से ज़्यादा रिटर्न पाकर एक बड़ा फण्ड बना सकें। क्योंकि अगर आपको कम पैसे पर कंपाउंड रिटर्न मिलता है तो उससे आप एक बड़ा फण्ड आसानी से बना सकते हैं। क्योंकि भविष्य में सबके कुछ ना कुछ गोल ज़रूर होते हैं, किसी को अपने बच्चों की शादी करनी है, किसी को घर खरीदना है या फिर किसी का और कोई बिजनेस करने का सपना है। अगर आप उन सपनों को पूरा करना चाहते हैं तो अभी से या तो आप हर महीने सेविंग करके निवेश कर सकते हैं या फिर दूसरा लमसम बैंक एफडी की तरह भी निवेश कर सकते हैं और उससे एक बड़ा फण्ड आसानी से बना सकते हैं। लमसम कम पैसे से निवेश करके Mutual Funds के अंदर आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल जाता है और कंपाउंड रिटर्न से आपके कम पैसे भी कई गुना तक बढ़ जाते हैं। यहाँ पर हम SBI का एक ऐसा ही म्यूचुअल फण्ड plan लेकर आए हैं जिस plan ने जो रिटर्न है ऑल टाइम में लगभग पंद्रह साल से वो 16.25% दिया है, यानी कि सवा सोलह परसेंट का रिटर्न इस स्कीम ने लगातार एनुअल दिया है और यहाँ पर ये रिटर्न कंपाउंड है। और दोस्तों अगर आप बैंक एफडी की बात कर लें या फिर पोस्ट ऑफिस की या फिर एलआईसी की स्कीम की, तो वहाँ पर आपको सिंपल इंटरेस्ट रेट ज़्यादा से ज़्यादा सात फीसदी मिल सकती है, लेकिन यहाँ पर कंपाउंड रिटर्न आपको सवा सोलह परसेंट मिला है। इसी तरह यहाँ पर अगर हम सिर्फ पिछले पाँच साल के एनुअल रिटर्न की बात कर लें तब भी ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा है और पिछले तीन साल में रिटर्न thirty nine point five five percent और एक साल की भी बात की जाए तब भी रिटर्न twenty four point three three percent है। और ये plan है SBI contra fund direct plan growth. Mutual funds के अंदर आपको इसलिए ज़्यादा प्रॉफिट मिल जाता है क्योंकि यहाँ पर आपका पैसा स्टॉक मार्केट के अंदर ऐसे स्टॉकों में निवेश किया जाता है जिनके अंदर आने वाले टाइम में आपको काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिल सकती है और यहाँ पर आप कम पैसे से भी एक बड़ा फण्ड आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको सिर्फ सोलह परसेंट रिटर्न मिल जाता है और आप पचास हज़ार रुपये लमसम निवेश करते हैं और कितने साल के लिए, सिर्फ नौ साल के लिए, तो सोलह परसेंट रिटर्न के हिसाब से आपको एक लाख चालीस हज़ार एक सौ अड़तालीस रुपये का रिटर्न मिल जाएगा और पचास हज़ार रुपये आपके निवेश वाले मिलाकर टोटल आपके पास एक लाख नब्बे हज़ार एक सौ अड़तालीस रुपये का फण्ड होगा। लेकिन अगर आप अट्ठारह साल के लिए निवेश करते हैं पचास हज़ार रुपये तो इसमें आपको रिटर्न छः लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ छब्बीस रुपये का मिलेगा और पचास हज़ार रुपये की वैल्यू हो जाएगी सात लाख तेईस हज़ार एक सौ छब्बीस रुपये। जबकि दोस्तों अगर हम पच्चीस साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं तो इसमें उन्नीस लाख तिरानवे हज़ार सात सौ बारह रुपये का रिटर्न मिल जाएगा और पचास हज़ार रुपये मिलाकर बीस लाख तैंतालीस हज़ार सात सौ बारह रुपये का फण्ड होगा, जबकि तीस साल के टाइम पीरियड में बयालीस लाख बयालीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये का फण्ड होगा और पचास हज़ार रुपये बढ़कर हो जाएंगे बयालीस लाख बानवे हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये। यहाँ पर दोस्तों अगर हम एस I P की बात करें तो अगर आप बारह सौ रुपये महीना एस I P start करते हैं नौ साल तक, यहाँ पर कुल मिलाकर आप एक लाख उनतीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे और इसमें रिटर्न आपको एक लाख साठ हज़ार चार सौ बयासी रुपये का मिलेगा, यानी कि आपके पास कुल मिलाकर दो लाख नब्बे हज़ार बयासी रुपये का फंड होगा। अगर अट्ठारह साल तक एस I P को कंटिन्यू करते हैं तो आप एस I P के थ्रू बारह सौ रुपये महीना के हिसाब से दो लाख उनसठ हज़ार दो सौ रुपये का निवेश करेंगे और इसमें रिटर्न बारह लाख तैंतालीस हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये मिलेगा, यानी कि आपके पास कुल मिलाकर पंद्रह लाख दो हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपये का फंड होगा। लेकिन पच्चीस साल के टाइम पीरियड में आप निवेश करेंगे एस I P के थ्रू तीन लाख साठ हज़ार रुपये, रिटर्न मिल जाएगा तैंतालीस लाख अट्ठानवे हज़ार दो सौ इकसठ रुपये, यानी आपके पास सैंतालीस लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ इक्यासी रुपये का कुल फंड होगा पच्चीस साल में। लेकिन तीस साल में कंपाउंड रिटर्न से आप एक करोड़ दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये का रिटर्न पा लेंगे। एस I P के थ्रू आप चार लाख बत्तीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे, यानी कुल मिलाकर आपके पास तीस साल में एस I P के थ्रू एक करोड़ छः लाख चवालीस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये का बड़ा फंड होगा। दोस्तों ये फंड है, इसके अंदर आप तीन तरह से निवेश कर सकते हैं। पहला एस I P यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट plan, दूसरा लमसम और तीसरा एस डब्ल्यू पी plan. यहाँ पर हम दो plan की बात कर रहे थे, एस I P और लमसम की। यहाँ पर फंड की अगर हम N A V net asset value की बात करें तो टू हंड्रेड नाइन्टी एट रुपीज़ है, यानी इसी प्राइस के हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी जब भी आप निवेश करेंगे। फंड साइज है चौदह हज़ार छः सौ सात करोड़ रुपए, फंड की रेटिंग फाइव है और मिनिमम एस I P के थ्रू पाँच सौ रुपये, लमसम में आप पाँच हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट होता है होल्डिंग। कुल मिलाकर स्टॉक है 85 जिनमें पैसा निवेश किया गया है और टॉप होल्डिंग में H D F C, GAIL, Coforge, Delhivery, I C I C I bank, यानी कुल मिलाकर ऐसे स्टॉक जिनके अंदर आने वाले टाइम में आपको अच्छी ग्रोथ मिल सकती है, उन्हीं के अंदर पैसा निवेश किया गया है। जबकि इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करें तो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा पैसा निवेश किया गया है। इसके अलावा एनर्जी और टेक्नोलॉजी के अंदर भी अलग-अलग परसेंटेज में पैसा निवेश किया गया है। फंड के एक्सपेंस रेशियो फीस की बात करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट एट थ्री परसेंट है। एग्जिट लोड एक परसेंट है, एक साल से पहले पैसा निकालते हैं तब, एक साल के बाद अगर आप पैसा निकालते हैं तो यहाँ पर कोई भी एग्जिट लोड चार्ज नहीं देना होता है। टैक्स एक साल से पहले रिटर्न पर पंद्रह परसेंट होता है और एक साल के बाद अगर आपको एक लाख रुपए से ज़्यादा प्रॉफिट होता है तो दस परसेंट का एल टी सी जी टैक्स होता है। फंड को मैनेज करें दिनेश बालाकृष्णन और Mohit Jain. S B I A M C की बात करें तो फंड हाउस काफ़ी पुराना है, नाइनटीन एटी सेवन को ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। रैंक इंडिया में नंबर वन है, आठ लाख तेईस हज़ार करोड़ रुपए का ए यू एम है। तो SBI की इस स्कीम के अंदर अगर आप लमसम पैसे निवेश करते हैं यहाँ पर पचास हज़ार रुपये, तो इससे भी आप बयालीस लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। या फिर अगर आप सेविंग करते हैं घर से या फिर कोई और काम करते हैं उससे, तो बारह सौ रुपये महीने से भी आप एक करोड़ रुपए तक फंड बना सकते हैं। Mutual Funds के अंदर हमें ये बेनिफिट मिल जाता है कि हम कम पैसे निवेश करके भी अपने किसी भी टारगेट को पूरा कर सकते हैं। अगर हमारा कोई गोल है, जैसे हमें कोई घर खरीदना है और अभी हमारे पास ज़्यादा बड़ा फंड नहीं है, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि अभी थोड़े पैसे निवेश कर सकते हैं और एक टाइम पीरियड के बाद एक बड़ा फंड बना सकते हैं। क्योंकि अगर आप घर खरीदने के लिए लोन लेते हैं तो सालों के आधार पर आप ईएमआई देते हैं, उसके बावजूद भी आप 20 या 25 साल तक ईएमआई देते रहते हैं। अगर आप लोन कैलकुलेट करेंगे तो जितना आपने लोन लिया है उससे ज़्यादा आप इंटरेस्ट दे चुके होंगे। इसी तरह अगर आप लोन लेते हैं तो लोन के बजाय आप अभी से निवेश plan करें, जिससे आपके पास एक बड़ा फंड हो जाएगा। तब आप अपने पैसे से खुद का घर भी खरीद सकते हैं और अपनी सेविंग भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, Mutual Funds के अंदर हमें यही बेनिफिट मिल जाता है कि हम कम पैसे निवेश करके अपने किसी भी गोल को आसानी से पूरा भी कर सकते हैं और अपने पैसे भी बचा सकते हैं। Mutual Funds के अंदर कंपाउंड रिटर्न से हमें काफ़ी हेल्प मिलती है, जिससे लॉन्ग टाइम में हमारे पास एक बड़ा फंड होता है। जबकि अगर आप शॉर्ट टाइम के लिए भी Mutual Funds में निवेश करते हैं तब भी यहाँ से आप एक अच्छा फंड आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स से ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।